सूजी कपकेक बनाने के लिए एक मिकसर जार में, एक कप सूजी, एक कप देशी खांड, दो पिंच नमक, दो पिंच बेकिंग सोडा, आधा चमच बेकिंग पाउडर, एक चमच वैनेला कस्टर्ड पाउडर, एक बड़े चमच दही, आधा कप दूद, अब जार को बंद करके इसे अच्छे से ब्लैंड कर ले, इसमें एक चमच ओईल यूज करेंगे, कोई भी रिफाइन ओईल, इसे फिर से अच्छे से ब्लैंड करेंगे, इस तरीके का स्मूध बैटर बना लेंगे, मैंने इस तरीके के पेपर कप का यूज किया है, अब इस सारे बैटर को कप में फिल कर लेंगे, कप को पूरा नहीं भरना है, मैंने सारे कप फिल कर लिये हैं, अब एक बेकिंग ट्रे में इन सारे कप को रख देंगे, इसके उपर टूटी फूटी डाल देंगे, अब एक प्री हीटेड आवन में इन सब को ट्वंटी फाइफ मिनट के लिए बेक करेंगे, एक सो असी डिग्री पे ट्वंटी फाइफ मिनट बेक करेंगे, उपर और नीचे दोनों रोड आउन रखेंगे, कपकेक रेड़ी हो गया है, अब इने बाहर निकाल कर चेक कर लेंगे, एक टूथपिक को इसके अंदर इंसर्ट करेंगे, टूथपिक बिल्कुल क्लीन आई है, मतलब यह अच्छे से बेक हो गया है, पांच मिनट के लिए इसे कवर करके ठंडा होने देंगे, एक केक को बाहर निकाल के मैं चेक कर आती हूँ, आगी पीछे हर तरफ से यह बहुत अच्छे से बेक हुआ है, बिल्कुल सॉफ्ट बन है, अब मैं इसे तोड करके भी दिखाती हूँ, कर दोड़ा है, बिल्कुल सॉफ्ट झाल कर दोड़ा है,